नमस्कार जी मैं आज एक बहुत बड़ा एलान करने जा रहा हूँ जैसा कि सब को पता है कि आमादिय पार्टी सच्चे दिल से इमानदार पार्टी है आमादिय पार्टी एक एंटी करॉप्शन अंदोलन से निकली हुई पार्टी है और आमानी पाटी की दिली और पंजाब की सरकारें तह दिल से इमानदार सरकारें है हमें एक पैसे की भी हेरा फेरी बरदाश्ट नहीं करेंगी जब मैं पंजाब में चुनाप परचार करता था गाओं गाओं जाता था कस्मों में जाता था तो लोगों के चेहरे पर मैं एक उमीद देखता था। लोगों की आँखों में एक उमीद मुझे नजर आती थी कि शायद कोई आएगा जो हमें ब्रिष्टाचार की इस दलदल से बचाएगा। जब मेरा नाम मुख्यमंत्री के लिए अनाउंस किया गया तब भी मुझे अरविंद केजरिवाल जी ने कहा था कि भगवन जो मर्जी हो जाए हमने ब्रिष्टाचार बरदास्त नहीं करना। मैंने उनको बचन दिया था कि एक पैसे के भी हेरा फेरी बरदास्त नहीं करेंगे चाहे वो अपने हो हेरा फेरी करने वाले चाहे बेगाने हो। इसी सिल्सले में मेरे ध्यान में एक केस आया कि मेरी सरकार का पंजाब सरकार का कैबनेट मंत्री अपने डिपार्टमेंट में टेंडर और बाकी खरीद फ्रोक्त में से एक प्रसेंट कमिशन मांग रहा था तो मैंने उसको गमीर्टा से लिया ये मामला सिर्व मेरे पास ही है मीडिया के पास इसकी कोई जान करें नहीं है विरोधियों के पास इसकी कोई जान करें नहीं है मैं चाहता तो इसको दबा सकता था अगर मैं ऐसा करता तो मैं लाखों करोडों पंजाबियों का दिल तोड़ता जिनोंने मुझे पर जिकेन किया तो मैं अपनी पार्टी की जो बिचार धारा है उसके भी खिलाब होता और मैं एक्शन लेने जा रहा हूँ उस मंत्री का नाम है डॉक्टर बिजे सिंगला जो के सिहत मंत्री है पंजाब में कैबिनेट में थे जब मैंने उनको ये सबूत दिखाए तो उन्होंने अपना गुना कबूल भी किया तो हम चाहे अपने हों चाहे बेगाने हों जीरो टॉलरेंस है हमारी रिश्वत खोरी के खिलाफ मैं सब को कहना चाहता हूँ कि अब सिस्टम बतल गया है चाहे आप अफसर हो चाहे पंजाम में किसी राजनीतिक पद पर हो चाहे बिपाक्ष में हो चाहे सरकार में हो अब सिस्टम बतल गया है अब एक रुपे की भी हेरा फेरी नहीं चलेगी हम एक प्रसेंट लोगों का एक प्रसेंट पैसा भी बचाएंगे लोगों की जेबों पर डाका नहीं डलने देंगे और ये इतिहास में दूसरी बार हो रहा है 75 साला इतिहास हो गया देश का अजादी को बाद 25 साल हो गया ये दूसरी बार हो रहा है त्यास में पहले 2015 में अर्विंद केजरिवाल जी ने अपने फूर्ट स्प्लाई मिनिस्टर को पांच-छे लाकर पर या आडियो पर मागते हुए उसी आडियो को सुनकर उनको मंत्री मंडल से ब्रखास्त किया और केसी बिया को दिया और आज अक्षी पार्टियां वाले ये सवाल उठा सकते हैं कि देखो दो महिने में भगवांतमान की सरकार में एक क्रॉप्ट मंत्री पकड़ा गया है मैं उनको ये बताना चाहता हूं कि उस पर एक्शन भी महीं ले रहा हूं इससे पहले कई मुख्य मंत्रियों ने ये कबूल किय था कि मेरे मंत्री मंदल में बहुत से मंत्री जो हैं माफिया से जुड़े वो हैं और करॉप्शन करते हैं लिकिन उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया लेकिन आम आदमें पार्टी कट्ट्रड इमानधर पार्टी है हम अपने मंत्री पर सक्त एक्षन ले रहे हैं और पुलिस का मामला भी पुलिस को उसके खिलाब कारवाई करने के नर्देश भी दे रहे हैं बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके दिल में जिनके दिमाग में यह धारना है कि यह कुरॉप्शन का तानाबाना बहुत अर्विन केजरिवाल जैसे भारतमा के सपूत हों जोनोंने पार्टी ही एंटी क्रॉप्शन मुव्मेंट से निकल कर बनाई और उनके साथ मेरे जैसे हजारों वतन प्रस्त सिपाही हों तो यह देश बदल सकता है भगर सिंग जी को यह कभी भी चिंता नहीं थी उजादी क कौन से हाथों में जाएगा कई फिर तो नहीं लूट मचेगी लेकिन हम भगत सिंग के सपनों की आजादी को घर घर तक पहुंचाने के लिए वचन बद्ध हैं इसी सिलसले में हमने यह एक्षन लिया है मैं फिर दुबारा कहना चाहता हूं ब्रिष्टाचारियों को जो द नहीं होती है सब कुछ यहीं रह जाएगा तो कुरॉप्शन फ्री कंट्री बनाना अर्विन केजरिबाल जी का सपना है और देश को आगे बढ़ाना उनके सभी हजारों लाखों की किन्ती में सिपाहों का सपना है इनकलाब जंदाबाद